तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने success2u YouTube channel में। दोस्तों जैसा कि आप सभी को मालूम है कि कुछ दिन पहले ये इन्फॉर्मेशन आ रही थी कि बिना एग्ज़ाम के आप सभी को पास कर दिया जाएगा, ठीक है। रीज़न आप लोगों को पता है कि लॉकडाउन चल रहा है देश में और महामारी जो चल रही है इसके बारे में भी पता है, ठीक है। तो इसकी वजह से आप लोगों के जो एग्ज़ाम होने थे उन्हें ये बताया जा रहा था कि अब वो बिना एग्ज़ाम के आप लोगों को पास कर दिया जाएगा, यानी एक क्लास से दूसरे क्लास में आप लोगों को प्रमोट कर दिया जाएगा। लेकिन अब ये इन्फॉर्मेशन आ रही है कि आप लोगों के जो गवर्नमेंट के अकॉर्डिंग कि अब आप लोगों के एग्ज़ाम कराए जाएंगे जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होता है। तो अब आप लोगों को तैयारी भी करनी होगी, तो मुझे लगा आप तक क्वेश्चन भी प्रोवाइड करने होंगे। तो अब हम आप लोगों को डेली क्लासेस देंगे शाम को। आप लोगों को ये बताना है, कुछ दिन पहले फिलहाल मैंने वीडियो अपलोड की थी जिसमें ये बताया था कि आप लोगों को किससे रिलेटेड मॉडल पेपर चाहिए, तो कुछ काफ़ी कमेंट आए थे लेकिन बहुत कम कमेंट आए थे। तो इस वीडियो में हम, अ, BA first year Hindi model paper के बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो अगर आपको किसी अन्य सब्जेक्ट से रिलेटेड कोई भी मॉडल क्वेश्चन मॉडल पेपर चाहिए जिसका भी आप लोगों का आगे एग्जाम होगा जून में, ठीक है, जून में या जब लॉकडाउन ख़त्म होगा उसके बाद, तो आप लोग कमेंट में बताइए आपको किस सब्जेक्ट का चाहिए मॉडल क्वेश्चन, ठीक है। तो हम वो क्वेश्चन आपको, अ, प्रत्येक दिन जब ऑनलाइन क्लासेज होंगी शाम को तो उसमें हम आप लोगों को बताएंगे, ठीक है। तो आप लोग ज़रूर बताइए किस सब्जेक्ट का आप लोगों को मॉडल पेपर चाहिए। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे BA first year Hindi model paper के बारे में। तो जो स्टूडेंट अगर आप देखना चाहते हो तो प्लीज़ वीडियो को देखिए, ये जनरल क्वेश्चन है। आप लोग अगर कोई कंपटीशन का एग्जाम कर रहे हैं तो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आप चाहे B.Sc को हो, चाहे B.Com के हो, चाहे BA के हो, ठीक है। तो कंपलसरी क्वेश्चन है। फिलहाल हिंदी वाले तो ज़रूर देखें इसे। क्वेश्चन ये है कि निबंध के प्रमुख प्रकार कितने हैं। नंबर एक है तीन, नंबर है चार, सी नंबर है सात और डी नंबर है दस। तो जिन स्टूडेंट को राइट आंसर मालूम बेशक कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो निबंध के जो प्रकार है वो तीन प्रकार के निबंध होते हैं। इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा वो हो जाएगा तीन, ठीक है। आप ए नंबर सेलेक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लास्ट तक आप ज़रूर देखिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है हिंदी में निबंध रचना का प्रारंभ किस युग से स्वीकारा जाता है। नंबर एक भारतेंदु युग, बी नंबर द्विवेदी युग, सी नंबर प्रसाद काल और डी नंबर है रासो काल। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा भारतेंदु युग, ठीक है। मैं आप लोगों को ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करूंगा, जल्दी से आंसर बता दूंगा क्योंकि ये सब सारे क्वेश्चन आप लोग पढ़े हैं, थोड़ा रिपीट ही करना है आप लोगों को तो शायद, ठीक है। राइट आंसर ए नंबर हो जाएगा भारतेंदु युग। अगला क्वेश्चन है कि निबंध का जन्मदाता किसे माना जाता है। नंबर एक निराला, बी नंबर है रामचंद्र शुक्ल, सी नंबर है जयशंकर प्रसाद और डी नंबर है मोन्तेन। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर मोन्तेन, ठीक है। अगला क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है निबंध को बिखरा चित्रा चिंतन किसने कहा। नंबर एक रामचंद्र शुक्ल ने, बी नंबर जयशंकर प्रसाद ने, सी नंबर लॉर्ड बेकन ने और डी नंबर है महावीर प्रसाद ने। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा सी नंबर लॉर्ड बेकन, ठीक है। सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम।
अगला क्वेश्चन है, शुक्ल युग के निबंधकार हैं नंबर एक Madhav Prasad, B number Babu Gulab Rai, C number Chandi Prasad और डी नंबर है अंबिका दत्त। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा, हम आपको बता दें, बाबू गुलाब राय। शुक्ल युग के जो निबंधकार हैं वो बाबू लाल बाबू गुलाब राय हैं, इसलिए राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। द्विवेदी युग के निबंधकार हैं नंबर एक केशव दास, बी नंबर है शिवपूजन सहाय, सी नंबर दिनकर और डी नंबर है डॉक्टर श्याम सुंदर दास। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा D number doctor Shyam Sundar Das ji हैं। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन कह रहा है कि भारतेंदु युग के निबंधकार हैं नंबर एक महादेवी वर्मा, बी नंबर प्रताप नारायण मिश्र और सी नंबर जैनेन्द्र कुमार और डी नंबर कुबेरनाथ राय। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा वो हो जाएगा बी नंबर प्रताप नारायण मिश्र। ठीक है, भारतेंदु युग के निबंधकार हैं। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं हम। अगला क्वेश्चन ये है कि अध्यापक पूर्ण सिंह किस युग के निबंधकार हैं? नंबर एक छाया छायावादोत्तर युग, बी नंबर छायावादी युग और सी नंबर द्विवेदी युग डी और डी नंबर भारतेंदु युग। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, ठीक है, द्विवेदी युग के निबंधकार हैं। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि युग प्रवर्तक युग प्रवर्तक निबंध के लेखक कौन है? युग प्रवर्तक, तो ऑप्शन आपको मिल जा रहे हैं, चार हैं, ठीक है। तो आप लोगों को राइट आंसर जो बताना है कमेंट में बता सकते हैं। राइट आंसर इसका हो जाएगा ए नंबर महावीर प्रसाद द्विवेदी जी। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये है कि निबंध के लिए अंग्रेजी का कौन सा शब्द प्रयुक्त होता है? नंबर एक एस ए, ठीक है, ईवेर I S A, ठीक है, इजी। ऐसे आप लोगों को चार ऑप्शन मिल सकते हैं आपके जब एग्जाम होगा तो उसमें, ठीक है, एक जैसे रहेंगे लेकिन आप लोग कंफ्यूज नहीं होना है। तो आप लोगों को समझना है निबंध के लिए कौन सा अंग्रेजी शब्द प्रयुक्त होता है। तो आप लोगों को मालूम है कि एस ए, एस ए मतलब क्या होता है? निबंध, ठीक है, डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि निम्न में कौन सी रचना निबंध संग्रह है? नंबर एक अपनी खबर, बी नंबर गद्य कुसुमावली, सी नंबर मेरी असफलताएं और डी नंबर है मेरा जीवन प्रवाह। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा वो हो जाएगा गद्य कुसुमावली, ठीक है, बी नंबर। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन ये है दोस्तों कि छायावाद छायावादी युग के निबंधकार कौन है? नंबर एक जगमोहन, बी नंबर प्रताप नारायण मिश्र और सी नंबर है वासुदेव शरण अग्रवाल और डी नंबर है अंबिका दत्त व्यास। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा C number Vasudev Sharan Agarwal. Okay, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि प्रताप सॉरी भारतेंदु युग कब से कब तक माना जाता है? नंबर एक 1870 से 1901। इसी तरह चार ऑप्शन आपको मिल जाएंगे, इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सी नंबर 1873 से 1900। ठीक है, ध्यान देना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे, एग्जाम में आप सभी के आ सकते हैं, कई बार एग्जाम में पूछे भी गए हैं। अगला क्वेश्चन है कि द्विवेदी युग कब से कब तक माना जाता है? नंबर एक आपको ऑप्शन भी मिल जा रहे हैं, जो राइट आंसर हो जाएगा उसे आप लोगों को बताना है जिन स्टूडेंट को मालूम है। तो हम आपको बता दें द्विवेदी युग जो माना जाता है वो 1900 से 1920 ईस्वी तक माना जाता है। ठीक है, डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा।
बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है कि शुक्ल युग कब से कब तक निर्धारित है या कब से कब माना जाता है? तो आप लोगों को चार ऑप्शन मिल ही गए हैं। इसमें जो राइट आंसर हो जाएगा मैं आपको बता देता हूँ, वो हो जाएगा ए नंबर 1920 से 1940। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन ये कह रहा है कि कथात्मक निबंध किस युग से अधिक लिखे गए हैं? प्रसाद युग, भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, शुक्ल युग। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा भारतेंदु युग से कथात्मक निबंध ज़्यादा लिखे गए हैं, ठीक है, अधिक, बी नंबर। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु युग में निबंध प्रचार प्रसार का मुख्य माध्यम क्या था? भारतेंदु युग में निबंध का प्रचार प्रसार का मुख्य माध्यम क्या था या मुख्य रूप क्या था? नंबर एक लैपटॉप, कंप्यूटर, अभिव्यक्त समाचार। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा समाचार के माध्यम से प्रचार प्रसार होता था। अगला क्वेश्चन है कि गोपाल गिरधर दास ने नहुस की रचना कब की? नंबर एक है उन्नीस सौ नब्बे, बी नंबर है अट्ठारह सौ अस्सी, उन्नीस सौ साठ और उन्नीस सौ सत्तावन। राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर उन्नीस सौ सत्तावन में की थी, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि भारतेंदु युग के निबंधों की मुख्य कमी, तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे अति सरलता, बी नंबर है विषयों का अभाव और सी नंबर है व्याकरण दोष और डी नंबर है हास्य व्यंग। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप लोगों को बताना कमेंट में क्या हो जाएगा। तो जो मुख्य कमी थी वो थी व्याकरण दोष में, ठीक है। राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर। एग्जाम में कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया तो आप इसे स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि भूदान यज्ञ किस विधा की रचना है? नंबर एक है नाटक, निबंध, उपन्यास, प्रहसन, ठीक है। तो जो भूदान यज्ञ है वो निबंध विधा की रचना है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतने ही क्वेश्चन। अगर आपको इसी तरह के और भी क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट में बताएं और प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। कुछ सूचना मैं आप लोगों को और भी देने वाला हूँ। सूचना ये देने वाला हूँ कि जो भी स्टूडेंट को आप किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, आप लोगों का जिस भी सब्जेक्ट का मॉडल पेपर चाहिए कमेंट में आप हमें ज़रूर बताएं, ठीक है। तो हम उस क्वेश्चन को रिसर्च करके जो भी मॉडल पेपर क्वेश्चन बनेंगे हम आप तक प्रोवाइड करेंगे। डेली क्लासेस आप ज़रूर ज्वाइन करिए, शाम को क्लासेस डेली चलेंगी, ठीक है। तो आपको जो भी क्वेश्चन है, जो भी क्वेरी है, कुछ पूछना चाह रहे हैं किसी भी एग्जाम से रिलेटेड, तो बेशक कमेंट में पूछ सकते हैं, हम उसका हंड्रेड परसेंट रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करते हैं। तो दोस्तों आपको हम और भी कुछ बताना चाहेंगे कि तो दोस्तों ये सारे क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछे जा चुके हैं और इम्पॉर्टेंट है, तो प्लीज़ आप इन्हें ज़रूर रटिएगा। ये ना कि आपके एग्जाम BA के एग्ज़ाम में काम आने वाले हैं, ये आपके इन फ्यूचर जैसे कि आप लोग किसी भी चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, ठीक, कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें भी ये सारे क्वेश्चन इस प्रकार के पूछे जाते हैं, कुछ ना कुछ क्वेश्चन, ठीक है। तो या आप लोग क्वेश्चन ज़रूर समझिएगा, ठीक है। और हाँ दोस्तों तक वीडियो जरूर शेयर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियो को आपको लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो हम आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।
और हाँ, जाते जाते मैं आप लोगों को ये बता दूं, मैंने एक नया चैनल ओपन किया है जो कि इसी से लिंक है, जिसमें मैं आप लोगों को डेली की जो भी न्यूज़ आती हैं वो मैं आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस चैनल का लिंक है, तो प्लीज़ चैनल को उसको भी सब्सक्राइब करिए। वहाँ पर भी आप लोगों को डेली जो भी ताज़े खबर ताज़े खबरें आते हैं जैसे कि समाचार से संबंधित, तो मैं उस चैनल पे आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ। तो प्लीज़ उसको भी सब्सक्राइब करिए और सपोर्ट करिए, ठीक है। तो बस मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।